Hello friends, a very good morning to all of you and I welcome you on our study channel Utkrisht Academy Ayodhya. Current affairs section में आज हम डिस्कस करने वाले हैं 9 जून से बनने वाले कुछ इंपॉर्टेंट करंट पॉइंट्स को और उनसे रिलेटेड की फैक्ट्स को। तो सबसे पहले कल के क्वेश्चन को आंसर देख लेते हैं। कल मैंने आपसे ये क्वेश्चन किया था कि विश्व महासागर दिवस कब मनाया जाता है? विश्व महासागर दिवस कब मनाया जाता है? तो इसका आंसर देख लेते हैं। कनाडा सरकार ने साल उन्नीस सौ बानवे में रियो डी जेनेरियो में आयोजित पृथ्वी सम्मेलन के दौरान विश्व महासागर दिवस की स्थापना का प्रस्ताव रखा था। तो इसकी स्थापना का प्रस्ताव किसने रखा था? कनाडा सरकार ने कब रखा था? साल उन्नीस सौ बानवे में। और कहाँ रखा था? तो रियो डी जेनेरियो में आयोजित पृथ्वी सम्मेलन के दौरान। तो ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ से ये भी है कि पृथ्वी पृथ्वी सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया था? तो रियो डी जेनेरियो में। और कब आयोजित किया गया था? तो साल उन्नीस सौ बानवे में आयोजित किया गया था। इसके बाद यूएन ने दिसंबर 2008 में 8 जून को विश्व महासागर दिवस को आधिकारिक तौर पर मनाने की मान्यता दी। तब से हर साल 8 जून को विश्व सागर विश्व महासागर दिवस मनाया जाता है। तो कब मनाया जाता है विश्व महासागर दिवस? 8 जून को। यह दिवस मुख्य रूप से लोगों के महासागरों के प्रति जागरूक करने के लिए किया जाता है। तो महासागरों के प्रति लोगों को जागरूक करने के लिए मुख्य रूप से यह दिवस मनाया जाता है और इसके साथ ही इस दिवस का मुख्य उद्देश्य महासागर से जुड़े पहलुओं जैसे खाद्य सुरक्षा, जैव विविधता, पारिस्थितिकी संतुलन, सामुद्रिक संसाधनों के अंधाधुंध उपयोग, जलवायु परिवर्तन आदि पर प्रकाश डालना है। इस वर्ष जो इसका मुख्य विषय रहा है वह रहा है innovation for a sustainable oceans, यानी एक सतत महासागर के लिए नवाचार। Innovation for a sustainable oceans, एक सतत महासागर के लिए नवाचार। तो यहाँ पे रियो डी जेनेरियो के सम्मेलन की बात आई है, जिसे पृथ्वी सम्मेलन के नाम से जानते हैं और जो उन्नीस सौ बानवे में हुआ था। तो यह सम्मेलन स्टॉकहोम सम्मेलन स्टॉकहोम सम्मेलन जो कि 1972 में हुआ था, उसकी 20वीं वर्षगांठ मनाने के लिए संयुक्त राष्ट्र संघ के द्वारा ब्राजील की राजधानी रियो डी जेनेरियो में उन्नीस सौ बानवे में आयोजित किया गया था। इसे अर्थ समिट या प्रथम पृथ्वी शिखर सम्मेलन भी कहा जाता है। तो इस सम्मेलन को अर्थ समिट या प्रथम पृथ्वी शिखर सम्मेलन भी कहा जाता है। इसकी सबसे बड़ी खासियत यह रही कि इस सम्मेलन में सम्मिलित देशों ने टिकाऊ विकास के लिए, टिकाऊ विकास के लिए व्यापक कार्रवाई योजना एजेंडा 21 स्वीकृत किया। क्या स्वीकृत किया? एजेंडा 21। तो एजेंडा 21 किस सम्मेलन में आया था? तो ये आया था उन्नीस सौ बानवे के रियो डी जेनेरियो सम्मेलन में। उल्लेखनीय है कि रियो डी जेनेरियो में यह निर्धारित किया गया है कि सदस्य राष्ट्र वर्ष, प्रत्येक वर्ष एक सम्मेलन में एकत्रित होंगे और जलवायु संबंधी चिंताओं और कार्य योजनाओं पर चर्चा करेंगे। और इस सम्मेलन को नाम दिया गया कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज यानी कि कॉप। इसे नाम दिया गया कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज यानी कि कोप की संज्ञा दी गई। और पहला कोप सम्मेलन बर्लिन में हुआ था, बर्लिन जर्मनी में हुआ था। कब हुआ था? उन्नीस सौ पंचानवे में। तो ये था कल के क्वेश्चन का आंसर। चलते हैं हम आज के पॉइंट्स की तरफ। हमारा फर्स्ट पॉइंट है United Nations Association for Development and Peace यानी यूएनएडीएपी द्वारा तेरह वर्षीय एम नीथरा को goodwill ambassador for the poor के रूप में नियुक्त किया गया है। तो यूएनएडीएपी द्वारा किसको goodwill ambassador for the poor के रूप में नियुक्त किया गया है? तो एम नीथरा को। इनको एक लाख रुपए की एजेंसी की डिक्सॉन या डाइक्सॉन छात्रवृत्ति से भी सम्मानित किया गया है। तो United Nations Association for Development and Peace ने goodwill ambassador for the poor के रूप में नियुक्त किया है एम नीथरा को। चलते हैं हम अपने नेक्स्ट पॉइंट की तरफ। हमारा नेक्स्ट पॉइंट है कि उत्तराखंड के सबसे बड़े जैव विविधता पार्क का उद्घाटन 5 जून 2020 को विश्व पर्यावरण दिवस के अवसर पर किया गया और इसको नाम क्या दिया गया है? उत्तराखंड वन अनुसंधान विंग जैव विविधता पार्क। यह पार्क 18 एकड़ के क्षेत्र में फैला हुआ है। तो उत्तराखंड के सबसे बड़े जैव विविधता पार्क जो कि 18 एकड़ के क्षेत्र में फैला है और जिसका नाम है उत्तराखंड वन अनुसंधान विंग जैव विविधता पार्क, इसका उद्घाटन किया गया 5 जून 2020 को विश्व पर्यावरण दिवस के अवसर पर। इसमें लगभग 500 विभिन्न पौधों की प्रजातियां व 40 से अधिक अनुभाग हैं जो विभिन्न पर्यावरणीय विषयों पर केंद्रित हैं। तो सबसे बड़े जैव विविधता पार्क का उद्घाटन किस राज्य सरकार ने किया है या कहाँ किया गया है? तो उत्तराखंड में। चलते हैं हम अपने नेक्स्ट पॉइंट की तरफ। हमारा नेक्स्ट पॉइंट है कि त्रिची रेलवे जंक्शन को विभिन्न पर्यावरण अनुकूल उपायों को लागू करने के लिए भारतीय उद्योग परिसंघ यानी सीआईआई द्वारा गोल्ड रेटिंग दी गई है। तो हाल ही में किस रेलवे जंक्शन को सीआईआई द्वारा गोल्ड रेटिंग दी गई है? तो त्रिची रेलवे जंक्शन को, या तमिलनाडु में है। रेटिंग को ग्रीन रेलवे रेटिंग सिस्टम के अनुसार प्रदान किया गया है। किसके अनुसार प्रदान किया गया है? तो ग्रीन रेलवे रेटिंग सिस्टम के अनुसार प्रदान किया गया है। सीआईआई की बात करें तो सीआईआई की जो स्थापना हुई थी या इसका आरंभ कह सकते हैं अठारह सौ पंचानवे में हुआ था, लेकिन इसका जो वर्तमान रूप है वह सामने आया उन्नीस सौ बानवे में और इसका हेडक्वार्टर है नई दिल्ली में। और त्रिची रेलवे जंक्शन को हाल ही में सीआईआई द्वारा गोल्ड रेटिंग दी गई है।
तो भारतीय उद्योग परिसंघ से रिलेटेड एक न्यूज़ मैंने आपको बताई थी कि अभी हाल ही में उदय कोटक ने, किसने? उदय कोटक ने 2020 से 2021 के लिए भारतीय उद्योग परिसंघ के अध्यक्ष के रूप में पदभार संभाला था और उन्होंने स्थान लिया था विक्रम किर्लोस्कर का। तो अब भारतीय उद्योग परिसंघ के अध्यक्ष का पदभार संभाला है उदय कोटक ने, तो इसको भी आप याद रखिएगा। चलते हैं हम अपने नेक्स्ट पॉइंट की तरफ। हमारा नेक्स्ट पॉइंट है कि एमएचआरडी मिनिस्टर रमेश पोखरियाल निशंक ने कोविड नाइन्टीन के समय में सुरक्षित ऑनलाइन शिक्षा, क्या कोविड नाइन्टीन के समय में सुरक्षित ऑनलाइन शिक्षा शीर्षक के साथ एक सूचना पुस्तिका लॉन्च की है और यह पुस्तिका एनसीईआरटी और यूनेस्को ने संयुक्त रूप से विकसित की है। यह छात्रों को व शिक्षकों को जागरूकता बढ़ाने के साथ साथ साइबर सुरक्षा के मामलों में समय पर कार्रवाई निश्चित करेगा। तो मानव संसाधन विकास मंत्री ने किस शीर्षक के साथ एक सूचना पुस्तिका लॉन्च की है? तो कोविड नाइन्टीन के समय में सुरक्षित ऑनलाइन शिक्षा। चलते हैं अपने नेक्स्ट पॉइंट की तरफ। हमारा नेक्स्ट पॉइंट है कि राष्ट्रीय कृषि व ग्रामीण विकास बैंक यानी नाबार्ड ने असम ग्रामीण विकास बैंक को 270 करोड़ रुपए की विशेष तरलता सुविधा उपलब्ध कराई है। तो हाल ही में नाबार्ड ने असम ग्रामीण विकास बैंक को कितने करोड़ रुपए की तरलता सुविधा उपलब्ध कराई है? तो 270 करोड़ रुपए की। यह किसानों की कृषि गतिविधियों का समर्थन करेगा। नाबार्ड ने 2020 से 21 के दौरान सहकारी बैंकों, क्षेत्रीय ग्रामीण बैंकों व micro finance institution micro finance institution यानी एमएफआई को तरलता सहायता प्रदान करने के लिए तरलता सहायता प्रदान करने के लिए पच्चीस हज़ार करोड़ रुपए, कितने रुपए? पच्चीस हज़ार करोड़ रुपए प्रदान किए थे। नाबार्ड की स्थापना हुई थी 12 जुलाई उन्नीस सौ बयासी को। नाबार्ड का हेडक्वार्टर है मुंबई में। चलते हैं हम अपने नेक्स्ट पॉइंट की तरफ। हमारा नेक्स्ट पॉइंट है कि कन्नड़ अभिनेता चिरंजीवी सरजा, कौन? चिरंजीवी सरजा का जून 2020 में निधन हो गया। तो चिरंजीवी सरजा जिनका हाल ही में निधन हुआ वे क्या थे? वे थे कन्नड़ अभिनेता। उन्होंने फिल्म वायुपुत्र से अपनी शुरुआत की थी करियर की और उनकी हालिया फिल्म थी शिवार्जुन। तो चिरंजीवी सरजा, चिरंजीवी सरजा जिनका हाल ही में निधन हुआ वो क्या थे? कन्नड़ अभिनेता। या जिस कन्नड़ अभिनेता का हाल ही में निधन हुआ उनका नाम क्या है? चिरंजीवी सरजा। हमारा नेक्स्ट पॉइंट है कि गूगल क्लाउड ने भारत में गूगल क्लाउड के वरिष्ठ निदेशक के रूप में पूर्व नेट ऐप के शीर्ष कार्यकारी अनिल वल्लूरी की नियुक्ति की घोषणा की है। तो गूगल क्लाउड ने वरिष्ठ निदेशक के रूप में किसकी नियुक्ति की घोषणा की है भारत में? तो किसकी? अनिल वल्लूरी की। वे क्या हैं? नेटअप के शीर्ष कार्यकारी। मार्च 2020 में आई आईबीएम इंडिया के पूर्व प्रमुख करण बाजवा को गूगल क्लाउड का प्रबंध निदेशक नियुक्त किया गया था।
तो गूगल क्लाउड ने भारत में गूगल क्लाउड के वरिष्ठ निदेशक के रूप में पूर्व नेटऐप के शीर्ष कार्यकारी अनिल वल्लूरी की नियुक्ति की घोषणा की है और इससे पहले मार्च 2020 में आईबीएम इंडिया के पूर्व प्रमुख करण बाजवा को गूगल क्लाउड का प्रबंध निदेशक नियुक्त किया गया था। चलते हैं हम अपने नेक्स्ट पॉइंट की तरफ। हमारा नेक्स्ट पॉइंट है कि पूर्व भारतीय फुटबॉलर हमजा कोया हमजा कोया कि केरल में कोविड 19 से मृत्यु हो गई और राज्य में कोविड 19 के कारण मृत्यु दर अब 15 तक पहुंच गई है। तो हमजा कोया जिनका हाल ही में निधन हुआ, वे क्या थे? वे थे भारतीय फुटबॉलर। या जिस भारतीय फुटबॉलर का हाल ही में केरल में कोविड 19 से निधन हुआ, उनका नाम क्या है? हमजा कोया। ये पूर्व फुटबॉल प्लेयर थे जिन्होंने संतोष ट्रॉफी में महाराष्ट्र का प्रतिनिधित्व किया। वह नेहरू ट्रॉफी में भारत टीम के सदस्य भी थे। वह परंपरागत रूप से परपनगादी के मूल निवासी थे, जो हाल ही में मुंबई से लौटे थे और मल्लपुरम के मंजेरी मेडिकल कॉलेज में इनका निधन हो गया। तो हाल ही में हमजा कोया जी का निधन हुआ, वे क्या हैं? वे पूर्व भारतीय फुटबॉलर रह चुके हैं। हमारा नेक्स्ट पॉइंट है कि असम सरकार ने हायर सेकेंडरी से लेकर मेडिकल, इंजीनियरिंग, पॉलिटेक्निक सहित पोस्ट ग्रेजुएट स्तर तक के सभी प्रवेशों को शैक्षणिक वर्ष 2020 से 21 के लिए बिल्कुल मुफ्त कर दिया है। तो ये अच्छा कदम है। किस गवर्नमेंट ने हायर सेकेंडरी से लेकर मेडिकल, इंजीनियरिंग, पॉलिटेक्निक सहित पीजी स्तर तक के सभी प्रवेशों को बिल्कुल मुफ्त कर दिया है शैक्षणिक वर्ष 2021 के लिए? तो असम सरकार ने। यह जो यह जो घोषणा की गई है यह कोविड 19 के परिदृश्य को परिदृश्य को देखते हुए ली गई है और इसकी घोषणा की असम के शिक्षा मंत्री बिश्वा शर्मा ने कब की? 7 जून 2020 को। चलते हैं अपने नेक्स्ट पॉइंट की तरफ। हमारा नेक्स्ट पॉइंट है कि 5 जून 2020 को इंग्लैंड के फुटबॉल एसोसिएशन यानी एफए द्वारा चेल्सी को महिला सुपर लीग खिताब से सम्मानित किया गया और एस्टन विला को दूसरी स्तरीय महिला चैंपियनशिप का विजेता घोषित किया गया। तो फुटबॉल एसोसिएशन ऑफ इंग्लैंड यानी इंग्लैंड के फुटबॉल एसोसिएशन द्वारा किसको महिला सुपर लीग खिताब से सम्मानित किया गया है? तो चेल्सी को, इनका नाम याद रखिएगा। और दूसरी स्तरीय महिला चैंपियनशिप का विजेता घोषित किया गया है एस्टन विला को। चलते हैं हम अपने नेक्स्ट पॉइंट की तरफ। हमारा नेक्स्ट पॉइंट है कि महाराष्ट्र के सीएम उद्धव ठाकरे ने 6 जून 2020 को नागपुर के पास वेस्टर्न कोलफील्ड्स अत्सा कोयला खदान का उद्घाटन किया है। तो महाराष्ट्र सरकार ने अपने पहले कोयला खदान का उद्घाटन किया है, जिसका नाम है वेस्टर्न कोलफील्ड्स अदसा कोयला खदान। खदान 334 करोड़ रुपए के निवेश के साथ स्थापित की गई है और प्रतिवर्ष 1.5 मिलियन मीट्रिक टन कोयले का उत्पादन करेगी। तो महाराष्ट्र सरकार ने अपने कोयला खदान का उद्घाटन किया 6 जून 2020 को नागपुर के पास वेस्टर्न कोलफील्ड्स अदसा कोयला खदान का। हमारा नेक्स्ट पॉइंट है कि राष्ट्रीय रासायनिक प्रयोगशाला पुणे ने स्वदेशी नेजोफेरेंजियल स्वैब का सफलतापूर्वक विकास किया है। तो नेजोफेरेंजियल स्वैब का सफलतापूर्वक विकास किसने किया है? राष्ट्रीय रासायनिक प्रयोगशाला पुणे ने। यह कोविड 19 से प्रभावित रोगियों के गले की गुहा से नमूने एकत्र करेगा जो कोविड 19 का कारण बनता है। नेजोफेरेंजियल स्वैब गुणवत्ता, बहुलक, ग्रेड, आयाम व नसबंदी के कड़े निर्देशों के साथ एक चिकित्सा उपकरण है। तो ये थे आज के हमारे कुछ इंपॉर्टेंट करंट पॉइंट्स और उनसे रिलेटेड की फैक्ट्स। आज का हमारा क्वेश्चन ऑफ द डे है कि बिरसा मुंडा की पुण्यतिथि 9 जून को मनाई जाती है। अमर शहीद बिरसा मुंडा की पुण्यतिथि 9 जून को मनाई जाती है, वे कौन थे? अगर इसका आंसर आपको पता है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। आज के लिए बस इतना ही, कल मिलेंगे कुछ नए करंट पॉइंट के साथ। तब तक के लिए have a nice day, bye bye.